नमस्कार, मैं हूं आपके साथ साक्षी शर्मा और आज मैं चुनावी चर्चा के बीच अ, मुजफ्फरनगर लोकसभा की एक ऐसी जगह पे पहुंची हूं जहां के लोग शायद अभी भी उम्मीद कर रहे हैं कि कोई नेता इनके बीच आएगा, इन तक किसी तरह की सरकारी मदद पहुंचेगी। आप मेरे आसपास देख सकते हैं अ, सफाई गंदगी का जो आलम यहाँ पे है, पीछे रहने के लिए लोगों के पास अ, मकान नहीं है, झुग्गी झोपड़ियों में यहाँ लोग रहते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना की बात होती है, गरीबों को मकान मिले हैं, आयुष्मान कार्ड मिले हैं, राशन मिलता है। अ, ज़मीनी हकीकत हम यहाँ जानेंगे, लोगों से बात करेंगे और पता करेंगे कि किस तरह की मदद इन तक सरकार के द्वारा पहुँची है और क्या उम्मीद ये सर, आने वाली सरकार से रखते हैं या मौजूदा सरकार ने कितना काम इनके लिए किया है। क्या नाम है आपका?
सतवीर।
अ, यहाँ आप रहते हैं सरकारी अ, मतलब झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, किस तरह की समस्याओं का सामना करते
ये बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ता है गरीबी में।
हैं? अब गर्मी का मौसम है, सर्दी में भी आप अ, परेशानी होती होगी, बारिश का मौसम किस तरह का?
बस ऐसे ही भी करना पड़ता है जी झुग्गी झोपड़ी में तो बस जैसे।
प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सभी को 2024 तक सबको मकान देने की बात हुई थी, आपने आवेदन किया?
आप देवन तो क्या हमारी कोई नहीं सुनता।
अ, किस तरह से जांच हुई अ, आपसे, आपके कागज वहाँ पे?
खूब गए कागज़ लेके सब चीज़ लेके गए लेकिन आएँगे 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 अभी तक तो कोई आया नहीं मकान।
क्या उम्मीद करते हैं सरकार से?
सरकार से तो ये मतलब बनाएगी अभी उम्मीद ही है कि अब बनाएगी अब बनाएगी। अब बनाने बनाने में इलेक्शन चेंज हो रहे हैं अब।
दस साल मोदी सरकार रही है, उम्मीद आपने अब तक की है, क्या लगता है दस साल के बाद पलटवार चाहते हैं कि कोई दूसरी सरकार चाहते हैं, क्या लगता है कोई अ, मदद?
जी हम तो ये नहीं चाहते कि सरकार पलट लीजिए इसी सरकार से हमारा सब गुजारिश हो जाए हम तो ये, ये चाहते हैं। बस
मोदी सरकार को पलटना नहीं चाहते हैं, क्या लगता है मोदी सरकार काम कर रही है?
नहीं मोदी ने सड़कों में काम बथेरा कर रही है सड़कें बना रही है रोड बना रही है बथेरे काम लेकिन हम हम गरीब हैं कौन सुनता है हमारी हर तरफ तो ध्यान करते नहीं पैसे वाले ध्यान सब करते हैं।
सरकार सड़कें बना रही है, सभी काम कर रही है, पर आप तक मदद नहीं पहुंच पाई,
कोई हमारे हमारे तक आप हमारे तक पास में नहीं पहुंचा कोई।
फिर भी आप यही मौजूदा सरकार वापस चाहते
हम तो ये सोचते हैं कि हमारी कुछ सुन ले जब हमें नेताओं से कोई वो एलर्जी नहीं है।
क्या लगता है किधर रहने वाला है चुनाव का?
देखो जी चुनाव का रुख क्या है ये तो हमें हम, हमारा विकास होना चाहिए। सरकार से हमारा कोई एलर्जी नहीं है। हम ये कहना चाहे सरकार रहे लेकिन हमारे लिए हमारी हमारे कुछ ना कुछ सुविधा होनी चाहिए हमारे लिए।
सुरक्षा की बात करते हैं,
हमारे पढ़े लिखे बच्चे भी हैं उन्हें नौकरी नहीं मिलती बेरोजगार पड़े पढ़े लिखा के भी।
सुरक्षा की बात करते हैं, आपके साथ महिलाएं होंगी, घर में बेटियां होंगी, बहनें होंगी, क्या लगता है सुरक्षा दे पा रही है?
हाँ देखो मैडम जी सरकार तो दे रही है लेकिन हम ये कह रहे हैं हमें इतना बुरा हो गया कब तक हम झोपड़ झुग्गियों में रहेंगे? झोपड़ झुग्गियों में रहेंगे हमारे बच्चे पढ़े लिखे हैं बेरोजगार पड़े हैं उन्हें रोज़गार नहीं कुछ नहीं हो रहा उन्हें नौकरी मिल रही उनके लिए। बड़े बड़े जो पैसा फेंक रही है वो नौकरी ले रही है। हमारे जो बच्चे बच्चे अच्छे अच्छे पढ़े लिखे हैं हमारे समाज में उन्हें नौकरी नहीं मिल रही।
शहर में अ, देश भर में चुनावी माहौल है और अ, जो राजनेता हैं अलग अलग बड़े बड़े दलों के जो चुनाव को लड़ रहे हैं, जो अ, वो ज़मीन पे जाके हर एक आदमी से वोट मांग रहे हैं, उसका काम करने की बात कर रहे हैं, उसकी मदद करने की बात कर रहे हैं, अभी तक कोई आया है?
कोई नहीं आया मैडम जी हमारे पास कोई नहीं आया।
कोई नहीं है।
यहाँ हमारे पास झुग्गी में कोई नहीं आया।
इधर देखने भी नहीं आया।
इधर कोई नहीं आया।
ना तो यहाँ नेता पहुँच पा रहे हैं, विकास चाहते हैं, सरकार से दिक्कत नहीं है, पर उम्मीद है कि इन्हें भी मकान मिलेंगे, सरकारी योजनाएं इन तक पहुँचेंगी। कुछ महिलाएं भी मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं, मैं बात करूंगी कि ये यहाँ बाहर झुग्गी झोपड़ियों में रहती हैं, किस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है और सरकार से क्या चाहती हैं। क्या नाम है आपका?
सोनम।
क्या लगता है सरकार किस तरह की कोई मदद पहुंची है अब तक आप?
अभी तक तो हमें कुछ नहीं पहुँची मदद। झुग्गी में रहते हैं, बहुत परेशान से रहते हैं।
आ, परिवार में कितने लोग हैं?
हम पाँच सदस्य हैं अपने घर में।
एक ही झोपड़ी में सब लोग रहते हैं?
हाँ एक में रहते हैं। सास रहती है, देवर रहता है, मेरा पति रहता है, मेरे बच्चे रहते हैं।
बच्चों के साथ किस तरह की परेशानी का सामना आपको करना पड़ता है?
परेशानी का सामना तो बहुत कुछ करना पड़ता है।
सरकार से अब तक कोई मदद नहीं पहुंची है, क्या चाहती हैं सरकार से?
सरकार से ये चाहते हैं कि हमारा घर मकान बन जाए, जगह ज़मीन हो जाए हमें, बस यही चाहते हैं सरकार से।
म- सरकार से सुरक्षा मकान चाहती हैं, व्यवस्थाएं चाहती हैं, चाहती हैं कि इस तरफ बात करें, इस, इस इनके बारे में बात करें सरकार। मेरे साथ और भी महिलाएं मौजूद हैं।
झोपड़पट्टी है ये। झोपड़पट्टी है हमारी, गरीब बहुत है हम, मांगने खाने वाले। हाँ।
सरकार की कोई मदद पहुंच पा रही है?
कोई नहीं पहुंच पा रही है, सरकार की मदद पहुंचती है, आज झोपड़पट्टी में क्यों रहते हैं?
महिला सुरक्षा की बात करते हैं, क्या आपने आपको सुरक्षित महसूस करते हैं आप ऐसे माहौल में रहने के बाद?
नहीं नहीं, हमारा भी दिल करता है घर मकान हो, अपना घर रहे में। हर किसी का दिल करता है। हर कोई ये नहीं चाहता कि झोपड़पट्टी में आदमी गरीब रह सकता है, गरीब की ज़िंदगी क्या ऐसी है क्या? हाँ, कोई भी भगा देगा, चार डंडे हमारे, चार डंडे हमारे, भगना पड़ता है झोपड़पट्टी को बच्चों को ले लेके। खाने को कुछ नहीं है हमारे गरीब आदमियों में।
ना तो खुद को सुरक्षित महसूस करती हैं और चाहती हैं कि आवास हो, अच्छी ज़िंदगी जिएं। सरकार से मांग करती हैं कि इनकी तरफ भी सरकार का ध्यान हो। ऐसे ही बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Jurm Ke Khilaf.